हेलो एवरीवन, अगर आप लोग बहुत ही लेज़ी हैं, यानी कि लूसेंट या इस तरह की कोई और कोर बुक नहीं पढ़ना चाहते, बट फिर भी आपको जीके की तैयारी करनी है SSC CGL 2023 के लिए, जिसमें आप अबव एवरेज का स्कोर भी लेना चाहते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं मार सकते क्योंकि हो सकता है आपके पास समय ना हो या आप समय लगाना ही नहीं चाहते, वो आपकी मर्जी है, जो भी रीज़न वो आपका हो सकता है। बट अगर आप लूसेंट या कोर बुक्स के बिना कम टाइम दे करके जीके की तैयारी करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए होगा। मैक्सिमम आप इससे बेनिफिट ले पाओगे अगर इस वीडियो को आप पूरा देखते हो, भले ही 1.5x की स्पीड से देखना, लेकिन वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये बात कर लें कि अगर आप इससे भी ज़्यादा लेजी हो, यानी जिस तरीके को मैं बताने जा रहा हूँ, ये भी अगर आपको लगता है कि आपसे डुएबल नहीं है, आप बहुत ज़्यादा लेजी हो, तो हमारा फोर्टी आवर्स का कोर्स है जिसके अंदर हमने जनरल अवेयरनेस की कंप्लीट तैयारी कराई है, करंट अफेयर्स को छोड़ के, लेकिन इसके अंदर कंप्यूटर भी इंक्लूडेड होगा, टीयर टू वाला, ठीक है। नोट्स वगैरह हर चीज़ आपको मिलेगा। तो अगर आप फोर्टी आवर वाले हमारे इस कोर्स को लेना चाहते हो तो हमारे ऐप से जाके ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में लिंक है। इसका जो प्राइस है वो दस अप्रैल के मिडनाइट से बढ़ने वाला है और कूपन कोड ऑफिसर लगाने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। चलो वीडियो के मेन पार्ट पे आते हैं। सबसे पहला काम जो आपको करना है वो आप फेमिलियराइज करेंगे अपने आप को, यानी कि जितने भी मेन मेन सब्जेक्ट्स हैं आपके जनरल अवेयरनेस के, जैसे कि पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, जियोग्राफी हो गया, साइंस हो गया और इवन कंप्यूटर भी हो गया, सब के बारे में आप बेसिक जानकारी जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यानी कि आप जान पहचान बनाएंगे, क्योंकि हम लोगों ने लास्ट जो है ये इन सब चीज़ों को अपने टेंथ क्लास में पढ़ा था और अब दूर दूर तक हमारा इनसे नाता छूट गया है, तो हम इनसे एक बेसिक जान पहचान बनाएंगे। बेसिक जान पहचान बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका किसी सब्जेक्ट से जान पहचान बन चुका है ऑलरेडी, तो उसमें अपना समय नहीं वेस्ट करेंगे, टाइम एकदम कम से कम लगाएंगे हम इस काम को करने के लिए। इस काम को सबसे कम टाइम में करने का सबसे एफिशिएंट तरीका यह है कि आप हमारे जीके का सुपर शॉर्ट नोट्स ले सकते हो, जिसमें 80 पेजेस के अंदर, जी हाँ 80 केवल पेजेस के अंदर जो मेजर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे सब्जेक्ट्स के, वो इसमें कवर कराए हुए हैं एकदम बहुत ही सरल भाषा में और पॉइंट टू पॉइंट बातें की गई हैं। या फिर आप किसी और कोचिंग का भी शॉर्ट नोट्स यूज़ कर सकते हो, या फिर कोई और बुक वगैरह है जो अंडर हंड्रेड पेजेस आपको जान पहचान करवा दे। अगर आप ऐसे इंसान हो जिसको रीडिंग वगैरह पसंद नहीं है, जो शॉर्ट शॉर्ट नोट्स है तो फिर भी तो इसको तो रीड तो करना ही पड़ेगा ना, तो हो सकता है आप ऐसे इंसान हो जिसको रीडिंग से दिक्कत है, तो वो हमारे क्रैश कोर्स वाले वीडियोस देख सकता है जो हमारे चैनल पे फ्री में आ रहे हैं। पॉलिटी का एक वीडियो आ चुका है, धीरे धीरे करके और भी वीडियोस आने लगेंगे। नेक्स्ट वीडियो हम लोग आपसे पूछकर ही प्लान करके डालेंगे, तो धीरे धीरे करके इसमें सारे वीडियोस हम लोग डाल देंगे। तो उस तरह से आप देख के एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे, बहुत से बहुत दो दो घंटे के अंदर हम सारे सब्जेक्ट को इसमें क्रैश कोर्स में समराइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। जैसे पॉलिटी हम लोगों ने लगभग एक घंटे के अंदर अंदर करवा दिया है, तो इस तरह बाकी हर सब्जेक्ट को हम लोग क्रैश कोर्स में समराइज करेंगे। तो वहां से भी देख के बस आपको जान पहचान बना लेनी है। ये स्टेप वन है। स्टेप वन कंप्लीट करते ही स्टेप टू में आप आते हैं। स्टेप टू क्या है? सबसे जो वैल्यूएबल टॉपिक्स है वो आपको छांटने हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का इस्तेमाल करते हुए, और अपने एक्सपीरियंस का भी आप यूज करेंगे, स्टैटिक के लिए भी, करंट अफेयर्स के लिए भी, यानी हिस्ट्री पॉलिटी के लिए भी और करंट अफेयर्स के लिए भी।
आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालाइज करने हैं SSC CGL वाले, और उसमें देखना है कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आने की संभावना सबसे ज़्यादा है। आप अपना जब एक्सपीरियंस लोगे, जब आप अपने आप को जान पहचान बढ़ाओगे, क्रैश कोर्स वगैरह देखोगे, तो आपको खुद ब खुद समझ में आने लगेगा कि फंडामेंटल राइट्स ज़्यादा ज़रूरी है, क्वेश्चन आने की बहुत हाई चांस है, डीपीएसपी काफ़ी ज़रूरी है, क्वेश्चन आने का चांस है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट से क्वेश्चन आता है, प्रेसिडेंट से क्वेश्चन आता है, वाइस प्रेसिडेंट से उतना नहीं आता है। तो इस तरह से करके आप टॉपिक्स को छांट सकते हो और इस तरह से लगभग आपके 40-50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जमा हो जाएंगे, करंट अफेयर्स के लिए भी, स्टैटिक के लिए भी। अगर ये काम भी आपको लगता है कि बहुत लेजी हो, आप ये भी नहीं करना चाहते, तो हम इसमें भी आपकी मदद कर सकते हैं। कमेंट में आप बस बता देना कि हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाली वीडियो चाहिए, हम लोग जल्दी से जल्दी इसको बनाने की कोशिश करेंगे। प्रीवियस ईयर से एनालाइज करके आपको एक टॉपिक का लिस्ट देंगे, उन सारे टॉपिक्स को आपको जमा करके रख लेना है, ठीक है। और उसके बाद क्या करोगे, इन टॉपिक्स के आप शॉर्ट नोट्स को बनाओगे, अपनी भाषा में बनाओगे, यानी किसी दूसरे का नोट्स यहाँ पे आप नहीं यूज करोगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप अपनी भाषा में लिखते हो तभी आपको याद रहती है, और अपनी भाषा में शॉर्ट में लिखोगे तब आपको अच्छे से याद रहेगी। बहुत सारी फालतू की बातें उसमें नहीं लिख-, लिखोगे तो नोट्स भी जो है बहुत ही शॉर्ट और क्रिस्प बनेंगे। यानी कि अगर फंडामेंटल राइट्स के बारे में लिख रहे हो तो आधे से एक पेज में खत्म हो जाना चाहिए, दूसरे का नोट्स यूज करोगे तो 3 4 5 पेज का चला जाएगा। उतना लंबा नोट्स आपको नहीं बनाना। अपनी भाषा में लिखो, हिंदी में, इंग्लिश में, उर्दू में, फारसी में, मराठी में, बंगाली में, जैसे लिखना है लिखो, बस आपको एग्जाम के समय में याद होना चाहिए। देखो लेजी स्ट्रैटेजी होने के बावजूद ये वाली चीज़ पे मैं एम्फेसिस दे रहा हूँ कि आपको अपनी भाषा में लिखना है, इन योर ओन लैंग्वेज, जो आपको समझ में आए। आप सिम्बॉल्स का यूज़ कर सकते हो, लेटर्स का यूज़ कर सकते हो, जो भी यूज़ करना है वहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम स्टेप 3 में आते हैं। स्टेप 3 क्या है, इन नोट्स को आपको प्रॉपरली रिवाइज करना है, बस इतना ही है। अब ये नोट्स आपके बन गए, जैसे जैसे नोट्स बनते जा रहे हैं उनको आप रिवाइज करते चले जाओगे, ठीक है। नोट्स बने फिर रिवाइज किए, बनते जा रहे हैं नोट्स, रिवाइज करते जा रहे हो, एक्स्ट्रा उसमें एडिशन करते जा रहे हो। और साथ ही साथ हमारे ऐप पे आपको फ्री के सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे और फ्री के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज मिलेंगी। यानी कि जो सीजीएल का टीयर 1 वाला, अ, 2022 के सारे पेपर्स हैं, ज़्यादातर पेपर्स आपको हमारे ऐप पे फ्री में मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके फ्री में प्रैक्टिस कर सकते हो। कोई एक्स्ट्रा टेस्ट सीरीज में पैसे बर्बाद करने की जरूरत नहीं है। टोटल प्रीवियस ईयर में 40 सेट आए थे, 40 के 40 तो हम नहीं डाल पाएंगे, लेकिन इतने जरूर डाल देंगे कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस एकदम काफी अच्छे से हो जाए। तो सेक्शनल टेस्ट भी फ्री में और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज एकदम फॉर्म में आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो वहाँ से जाके आपको रिविजन करते हुए इनको टेस्ट को भी लगाते जाना है, और टेस्ट को जैसे जैसे लगाओगे तो आपको वैल्यू एडिशन भी करना है, कुछ जो एक्स्ट्रा पॉइंट आपको मिलेंगे वो एक्स्ट्रा पॉइंट भी अपने नोट्स में ऐड करते जाओगे, ठीक है। करंट अफेयर्स के लिए भी आपको वही करना, बस लास्ट के 6 से 8 मंथ के जो करंट अफेयर्स है उसमें से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को छांट छांट के करोगे, जैसे कि अवार्ड्स एंड ऑनर्स हो गया, जैसे कि आपका इंपॉर्टेंट डेट्स हो गया, डांस फॉर्म्स हो गया, फेस्टिवल्स हो गया, इन सब चीज़ों जो भी आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा रिपीट करता है उसको आपको करके जाना है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लोगे, करंट अफेयर्स के सवाल ऐसे भी बहुत ज़्यादा नहीं आए थे तो इसीलिए बहुत ज़्यादा इसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। एक स्टेप 4 भी है, ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि करना है, आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो, ठीक है।
आपको और भी टॉपिक्स ऐड करने हैं, जैसे अगर आपके पास 50-55 टॉपिक्स का लिस्ट था, उसमें आपने पूरी पढ़ाई की, उसको अच्छा से रिवाइज किया, अब आपके पास अगर समय बच रहा है और 50-55 टॉपिक्स आप अच्छे से कर चुके हो, 40 टॉपिक्स जितना भी आपका टॉपिक जमा हुआ होगा वो आप कर चुके हो, तो आप और भी टॉपिक्स ऐड करते जाना और वैल्यू एडिशन करते जाना, ठीक है। और अगेन मैं बोल रहा हूँ, अगर लेजी, इससे भी कहीं ज़्यादा लेजी हो कि ये सब काम नहीं करना चाहते, तो हमारा 40 आवर्स वाला कोर्स ले सकते हो, जिसमें complete general awareness exam oriented manner में हम लोगों ने कंप्लीट करवाया, जिसमें कंप्यूटर भी इंक्लूड करके मैं 40 आवर्स गिन रहा हूँ, ठीक है। तो ऐप में जाके डेमो वीडियो से एक बार जरूर चेकआउट करना, लेने की जरूरत होगी तो ले सकते हो। और कूपन कोड ऑफिसर लगाने से 10% का डिस्काउंट या फिर जो भी मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट होगा वो ले लेना। प्राइस का जो है, कोर्स का प्राइस है वो 10 अप्रैल के रात 12 बजे से बढ़ने वाला है, इसका भी ध्यान रखना। आई होप आपको वीडियो से वैल्यू मिला होगा, अगर वैल्यू मिला होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको और भी मिलते रहे इजीली।